नमस्कार, मैं हूं आकिब मिराज खान, आपका स्वागत करते हैं jansandesh times में। भागीदारी परिवर्तन मोर्चा के संयोजक और Jan adhikar party के राष्ट्रीय अध्यक्ष Babu Singh Kushwaha हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे हम बात करेंगे किस तरीके से उनकी तैयारी चल रही है और क्या कुछ आपकी रणनीतियां हैं।
देखिए, बहुत अच्छी हम लोगों की तैयारी है। जो हमारा भागीदारी परिवर्तन मोर्चा है, हमारे साथी सब जगह लगे हैं मोर्चे में, पूरी मेहनत के साथ चुनाव लड़ रहे हैं और अपनी बात आम लोगों के बीच में पहुंचा रहे हैं। और हमें पूरा भरोसा है, जो हमारी रिपोर्ट आती है, जो हमारे साथी बताते हैं कि लोगों का हमें स्नेह और आशीर्वाद मिल रहा है और हम लोग बहुत अच्छा करेंगे, जीत के आएंगे हमारे साथी।
सर, पहले चरण में मतदान हुए हैं, सात प्रतिशत मतदान हुए हैं। आपके जो कैंडिडेट थे, क्या मतलब रिजल्ट रहता है, क्या आप अपेक्षाएं लगाए हैं, क्या कुछ होगा?
देखिए, AIMIM के कैंडिडेट थे, हमारे कैंडिडेट थे और हमारे जो सहयोगी साथी थे कैंडिडेट थे। कुछ जगहों में हमने इंडिपेंडेंट को सपोर्ट किया था। बहुत अच्छा लोगों का रुझान रहा है, बहुत लोगों ने हमें सहयोग किया है। हमारी पूरी उम्मीद है कि हम लोग औरों से बेहतर रिजल्ट देंगे वहाँ।
सर, जैसे सत्ताधारी पार्टी रैलियां कर रही हैं, लेकिन विपक्ष जो है उनकी नाराज़गी है कि हमारी रैलियों में अड़चन पैदा कर रही है प्रशासन, तो क्या आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है वाकया?
देखिए, हमारे साथ एक तो एटा में, कासगंज में और कानपुर देहात में, और बड़े पैमाने पर एटा कासगंज में हो रहा है। एटा का जो जिला प्रशासन है वो हमें अनुमति नहीं दे रहा। मेरी चार मीटिंगें एटा प्रशासन ने और कासगंज ने एक और एटा ने तीन। एटा के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने और परगना मजिस्ट्रेट ने, जो भी रिटर्निंग अफसर हों, इन लोगों ने मिल के हमारे प्रत्याशियों को तीन तीन चार चार दिन घुमाया, परेशान किया और धमका करके लिखा के ले लेते हैं कि आप अपनी परमिशन विड्रा करते हैं। उससे कहते हैं कि सुरक्षा के नाम पर एक लाख डेढ़ लाख जमा करो, इसके नाम पर जमा करो, उसके नाम पर जमा करो। जब वो जमा करने को भी तैयार हो जाते हैं तो फिर भी परमिशन नहीं देते हैं। कानपुर देहात के आदमी ने आज सभा थी और कल उसको बुलाया, जब हम लोगों ने यहाँ से मैसेज किया कि अभी आप छब्बीस मीटर बाई छब्बीस मीटर ईंटें बिछवाओ, भाई आपको इतने दिन से परमिशन के लिए दे रखी थी, आप बताते तो हम छब्बीस मीटर बाई छब्बीस मीटर बिछवा देते। आप रात को कह रहे हो सुबह परमिशन है कि हम तो तैयार हैं, आप छब्बीस मीटर बाई छब्बीस मीटर बिछवा दो, और नहीं आप, हम आपके ऊपर खर्चे लाद देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, नहीं तो आप लिख के दो कि परमिशन हम नहीं चाहते हैं। इतना डरवा दिया प्रत्याशी को और लिख के ले लिया कि वो परमिशन हम विड्रा करते हैं। और वो प्रत्याशी हमारा चार बार के एमएलए का बेटा है। इतना उसको डरवाया, इतना डरवाया उसको रिटर्निंग अफसर ने जिसकी कोई सीमा नहीं। और अगर रिटर्निंग अफसर ये कर रहा है, आज वोट नहीं पड़ रहे, तो रिजल्ट जब घोषित होगा तो क्या करेगा?
सर, क्या मंशा नज़र आती है प्रशासन?
देखिए, ऐसे रिटर्निंग अफसर के खिलाफ तो मुकदमा करके उसे जेल भेजना चाहिए।
जो धमकी दे रहा है, सरेआम धमकी है, धमकी का मुकदमा होना चाहिए और उसको जेल भेजा जाना चाहिए।
आपने अभी रैली की बात करी, लेकिन जब पहले चरण में मतदान हो रहा था उसमें भी ऐसी खबरें आई कि ज़बरदस्ती प्रशासन के लोग वोट करवा रहे हैं और ईवीएम ख़राब हो जाती है मौके पे, तो किस तरीके से देखते हैं इसको?
देखिए, हमारे देश की, ये प्रदेश की, देश की ये मजबूरी है कि हमारा अधिकारी कर्मचारी भी हमारे रिश्ते नातों में है सबके। BJP के लोग हैं, उनके ज़्यादा अधिकारी समर्थक हैं, SamajwadiParty के हैं, उनके समर्थक हैं। हर पार्टियों के कुछ ना कुछ समर्थक हैं, कुछ के दबे रहते हैं, कुछ के उभार कर गए हैं, तो अपनी भावनाओं को प्रदर्शित कर देते हैं चुनाव में। चुनाव में उनको लगता है कि हम रह जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ गलत कर देते हैं। उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। वो किसी के भी समर्थन में हो, लेकिन जिस जिस कुर्सी पे बैठे हैं वो नैतिक जिम्मेदारी है। ऊपर वाला देख रहा है कि जिस जगह पे वो बैठे उसे ईमानदारी से उस पद की गरिमा के अनुसार काम करना चाहिए, जो वो नहीं कर रहे हैं।
सर, कुछ सरकारी अफसर वीआरएस लेके चुनाव लड़ रहे हैं, उस पर क्या कहेंगे?
नहीं, ठीक है, सरकारी अफसर जो बीआरएस लेके चुनाव लड़ रहे हैं, अच्छी बात है। ए, उन्होंने अच्छे काम किए होंगे, जनता के बीच में जाएंगे, जनता पसंद करेगी, उनको जिता करके भेजेगी। ए, ये ज़िंदगी में और अधिकारी की ज़िंदगी में क्या फ़र्क होता है, ये भी समझ में आएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे साथ मौजूद थे Babu Singh Kushwaha, भागीदारी परिवर्तन मोर्चा के संयोजक और Jan adhikar party के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तीसरे विकल्प के रूप में देखा जा रहा है भागीदारी परिवर्तन मोर्चा को और काफ़ी अपनी दावेदारी भी पेश कर रही है और 10 मार्च को ये पता चलेगा कि कितना दमखम दिखा पाती है भागीदारी परिवर्तन मोर्चा। मैं आकिब मिराज खान, कैमरा पर्सन जिशान खान के साथ jansandesh times, Lucknow.